चलो बताना, एक किसान है, दादा नहीं कमाता, पादाती से पहले के दिन है, तब कैसे किसान होते थे जानते ही हो, कैसे होते थे, और भी दुलबर, और भी गरीब, और एक मंदिर है, उसमें एक पंडित जी है, ठीक, वो किसान, और हम बात कर रहे हैं, 1930 की, वो किसान बस एक रुपया, बस एक रुपया, हर महीने ले जाकर के क्रांतिकारियों को समर्पित कर देता है, उस समय का एक रुपया आज का, अर इतना तो नहीं कर पाता हो गए, वो किसान हर महीने बस एक रुपया ले जाकर के क्रांतिकारियों को समर्पित कर देता है, और कर वो किसानी ही रा है, नगीता जानता है न रामायन, उपनिशद का तो उसे उन नहीं पता, करता क्या है वो, किसानी करता है, पर एक रुपया ले जाकर के, चोरी छुपे, भगत सिंग की संस्था को, इचंगर शिखराजाद को ले जाकर के, कराता है, और वो नहीं जानता, कि यह हिंदुस्तान, सोचलिस्ट रेपिबिलकन आर्मी क्या चीज़ है, वो जादा यह सब जानता नहीं है, वो यह भी नहीं जानता, कि जिन क्रांटिकारियों को, वो यह रुपया दे के आ रहा है, वो करेंगे क्या, वो तो वैसे भी, अधिकतर रहते हैं, अधिकतर, और दूसरी और हमने का एक है, पंडित जी, पंडित जी काम करते हैं मंदिर में, और वहाँ आप आए जम करके, चढ़ावा, और पंडित जी दिन भर आरती गाएंगे, और श्लोक, वहीं बैठे हुए हैं, बैठे हुए हैं, और जो चढ़ावा आता है, वो अपना रोज र अब भजन और कीर्तन यहीं करते हैं, और मंदिर में जो चढ़ावा आता है, उठा किने जाते हैं, घर अपने, धीरे धेरे करके जमीने खरीद रहे हैं, और यह सब उनका भी अपना कारिकरम चल रहा है, बिटिया की शादी करनी है, किसान जानता ही नहीं है, वेद पुराण कुछ नहीं जानता, वो बस इतना जानता है कि किसी भी तरीके से, एक रुप्या, और उसके लिए वो एक रुप्या बहुत बड़ी बात है, अब बोलो अध्यात में कौन है इन दोनों में, तुम अपना कर्मफल, समर्पित किसको कर रहे हो, जिंदगी प्रमान होती है, शब्द नहीं, तुम्हारा पसीना प्रमान होता है, तुम्हारा श्रम प्रमान होता है, तुम्हारी साधना प्रमान होती है, तुम्हारा वक्तव्य नहीं, मेहनत कर रहे हो क्या और जो मेहनत करते हो वो फिर कह रहा हूँ किसको चढ़ावे में चढ़ा आते हो मेहनत दिखाओ अपनी मेहनत बातचीत तो कोई भी कर सकता है कि नहीं बताओ वास्ताओ में किया क्या और जो किया किसके लिये किया जो कुछ भी किया, किसके लिए किया, बहुत कुछ किया होगा, अपने लिए किया तो, अरे क्या किया, बहुत करते हो, अरे अपने घर के लिए करते हो, भाड़ा में जाओ, अपने लिए जीए तो क्या जीए, बहुत बड़े-बड़े काम कर रहे हैं, क्या बात है, क्या बात शाबाश प्राइवेट लिमिटेड कंपनी चल रही है जबर्दस टेक्नालोजी लेकर गया आई है क्या बात है क्या बात है और आप कौन है जी हम उसके 55 प्रतिशत शेयर होल्डर है तो कंपनी जो कुछ भी करती है उसका माल कहा आता है हमारी जेव में भाड़ में जाओ